हाय फ्रेंड्स, मैं निकी आप लोगों का स्वागत करती हूँ इस ऑनलाइन यूट्यूब वीडियो tutorial में, जहां आप सीखते हैं अकाउंट्स विद टैली। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी टैली प्राइम में वर्क कैसे किया जाए और उस पर किसी भी वाउचर में एंट्री किस तरीके से किया जाए। तो पहले वाउचर में एंट्री करने से पहले कुछ वाउचर्स के रूल वगैरह हैं और कुछ फीचर्स वगैरह जो कि मैं पहले वीडियोस में आपको बताई थी। और टैली में वर्क करने के लिए अकाउंट जानना हमारे लिए कितना ज़रूरी है, उनकी वीडियोस भी मैं फर्स्ट वीडियो में बना रखी हूँ। और उतना अकाउंट जान लेने से हम टैली में वर्क कर सकते हैं। और आगे हम बताते हैं आपको कि कंपनी क्रिएट टैली प्राइम में कैसे किया जाता है, वो आपने सीखा। और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि टैली प्राइम में वर्क करते वक्त हमें कौन कौन से अकाउंट की एंट्री किस किस जगह पे करनी होगी, कौन कौन से फीचर्स एक्टिवेट करने होंगे और किस तरह से अकाउंटेंट अपने डेली बिजनेस रिकॉर्ड को बुक कीपर से कैसे करवाता है। और एक बुक कीपिंग है जो टैली प्राइम की एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है। और थोड़ा सा Accounting के बारे में जानेंगे। जी हाँ, अकाउंट और Accounting अलग है। इस वीडियो में आइए मैं आपको थोड़ा सा Accounting के बारे में बता दूं कि Accounting क्या है, और पहले अकाउंट जान ले कि कौन कौन से अकाउंट होते हैं और कौन कौन से अकाउंट में कौन कौन सी गुड्स एंड थिंग्स होती है और इसे किस किस वाउचर में यूज किए जा सकते हैं और इसकी एंट्री हम कहाँ पे कैसे कर सकते हैं। फर्स्ट है personal account, second real account, third nominal account. जो पहले वीडियोस में मैं आपको इन सब की डिफिनीशन बता चुकी थी। पाने वाले, जो भी पाने वाले होते हैं वो हमारे पर्सनल अकाउंट में आएंगे, जो वस्तु व्यापार में आए वो हमारे रियल अकाउंट में आएंगे, और जो वस्तु आय एवं लाभ व्यय एवं हानि में यूज किए जाएंगे। तो पर्सनल अकाउंट हमारा अब खुद का खाता होता है जिसके अंतर्गत कैपिटल, राम, ड्राइंग, बैंक, कोई कंपनी हो, किसी नाम की कंपनी हो, कोई मेंबर्स के नाम की, वो सब हम पर्सनल अकाउंट के अंतर्गत डालते हैं और वो हमारा पाने वाला होता है। रियल अकाउंट वास्तविक खाता, जो वस्तु व्यापार में आए, जैसे कि कैश बिजनेस में आते हैं, बिल्डिंग आते हैं, फर्नीचर्स आते हैं, लैंड आते हैं, मोटर आते हैं, मोबाइल फोन आते हैं, Computer आते हैं, एंड गुडविल, then car.
It's extra. और भी कुछ ऐसी वस्तु है जो बिजनेस में आते हैं वो हम रियल अकाउंट में डालते हैं उसको। एंड नॉमिनल अकाउंट मतलब कि नाम मात्र खाता, नाम मात्र खाता आय एवं लाभ अर्जित करे और व्यय एवं हानि का रिकॉर्ड रखे। तो हमारा आता है sorry purchase, wages, sales, rent, commission, interest, discount, staff salary, pen, stationery, pencil, sales, ये सब हमारा इनकम एंड गेन को क्रिएट करता है और एक्सपेंसेस एंड लॉस को भी डिफाइन करता है। इससे आगे मैं आपको बताऊंगी पर्सनल अकाउंट में कौन कौन से थिंग्स और गुड्स की यूज किए जाते हैं। जैसे कि पर्सनल अकाउंट में आते हैं तीन, फर्स्ट पर्सन, सेकंड फर्म और थर्ड कंपनी। पर्सन में हमारा आ जाता है कोई व्यक्ति का नाम हो, कोई बैंक हो या फिर कोई प्राइवेट लिमिटेड हो और भी। एंड रियल अकाउंट में आ जाता है हमारा एसेट्स एंड थिंग्स। एसेट्स में हमारा building, land, cellphone, etcetera. And then nominal account में हमारा एक्सपेंसेस एंड इनकम, जैसे कि रेंट, सैलरी, वेजेज वगैरह वगैरह। और आगे हम जानेंगे थोड़ी सी एक इंटरेस्टिंग टॉपिक है बुक कीपिंग। बुक कीपिंग किसे कहते हैं और इसका टैली प्राइम में क्या यूज है, इसका अकाउंट से क्या रिलेशन है। और आप सोच रहे होंगे कि टैली प्राइम में मैं एंट्री करना बताऊंगी तो फिर ये बुक कीपिंग क्या आ गया। तो बुक कीपिंग की हिंदी मीनिंग होती है पुस्तक पालन। Book keeping is an art of recording daily business transaction in systematic way. Book keeping एक ऐसी कला है जो डेली बिजनेस में जो डेली वर्क होता है उसे रिकॉर्ड करता है, वो भी सिस्टमेटिक वे से। अब आप जानना चाहें कि ये रिकॉर्ड कौन करता है और कौन करवाता है, तो एक अकाउंटेंट होता है जो बुक कीपर को हायर करता है। ये बुक कीपर को ऑर्डर देता है कि तुम इस बिजनेस में हो रहे सारे सिस्टमेटिक सारे ट्रांजैक्शंस को सिस्टमेटिक वे से रिकॉर्ड करो डेली बेसिस पे। बुक कीपर ऑर्डर देता है, सॉरी अकाउंटेंट ऑर्डर देता है बुक कीपर को, और book keeping of business transactions, purchase, sales, जो भी हुआ, रिटर्न्स, इनवर्ड आउटवर्ड, वो सब रिकॉर्ड करता है। और अकाउंटेंट जो है वो accounting analysing of business transaction, Accounting की एनालाइजिंग करता है, जैसे कि इनकम हो गया, एक्सपेंस हो गया, लाइबिलिटीज हो गया, एसेट हो गया, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, ये सब। मान लीजिए परचेज 10,000 की हो रही है और सेल्स 12,000 की। अकाउंटेंट ने Book Keepar को बोला कि तुम इसे बुक डेली इसे बिजनेस में सिस्टमेटिक वे से रिकॉर्ड करो। तो हम परचेज है और सेल्स है तो जाहिर सी बात है हम प्रॉफिट निकालेंगे इसका। तो प्रॉफिट निकालने के लिए सिंपल सी एक फॉर्मूला है, सेल्स माइनस परचेज। सेल्स हमारी 12,000 की हुई है और 10,000 की हमारी परचेज हुई है, इक्वल टू 2,000 रुपया प्रॉफिट हुई है। और इस प्रॉफिट को ये Book Keepar systematic way से बिजनेस के ट्रांजैक्शंस को डेली बुक में रिकॉर्ड करेगा। उसके आगे हम थोड़ा सा आपको बता दें कि Accounting क्या है। What is accounting? Accounting is one of the art of recording, reporting, analyzing and summarizing of business transaction. Accounting एक ऐसी कला है जो बिजनेस ट्रांजैक्शंस को रिकॉर्ड करता है, रिपोर्टिंग करता है और एनालाइजिंग करता है और समराइजिंग करता है। It is after known as the language of business. या किसी भी बिजनेस को किसी भी लैंग्वेज में रिकॉर्ड, रिपोर्ट और एनालाइजिंग कर सकता है। आगे आती है what type of accounting system. बगैर Accounting system के हम टैली प्राइम में एंट्री नहीं कर सकते हैं, क्योंकि जब हमें Accounting की सिस्टमेटिक वे पता ही नहीं हो और हम एंट्री कैसे करेंगे। There are different type of accounting system. एक कैश Accounting system, दूसरा कॉस्ट Accounting system, तीसरा इंडियन Accounting system, चौथा single accounting system and fifth double entry accounting system. Cash में हम कैश की जो भी Accounting जो लेन देन करेंगे उसे हम कैश Accounting में डालेंगे। कॉस्ट में जो हमारी लागत होगी उसकी हम एंट्री करते हैं। इंडियन में इंडियन Accounting system हमारा ये टैली प्राइम खुद है, या फिर टैली RP 9 हो या टैली प्राइम हो, ये हमारा एक इंडियन Accounting system है जिसपे हम सिस्टमेटिक वे से कैश एंड कॉस्ट वगैरह को एंट्री करते हैं। And single entry accounting system, पहले सिंगल एंट्री Accounting system होता था जिसमें डेबिट क्रेडिट की कोई रूल्स नहीं थे, एक ही लाइन में जो भी एंट्री हुआ वो लिख दिए और डायरेक्ट नीचे टोटल सब टोटल करके निकाल दिया करते थे। और उसके वजह से एक बिजनेसमैन को या फिर एक अकाउंटेंट को काफी दिक्कत होती थी फाइल वगैरह चेक करने में। तो double accounting system entry, double entry accounting system आया जो कि 1499 में मिस्टर लुकास पेसिओली द्वारा स्टार्ट किया गया। तो डबल अकाउंटिंग Double entry accounting system in 1499 Mr. Lucas Pacioli was started. This system was on accountant lived in Italy at Warisnagar. In this system, systemal transaction are recorded into two sides, first side debit and second side credit. जैसा कि हम जानते हैं या फिर आप नहीं भी जानते हो तो जान लीजिए कि 1499 में मिस्टर लुकास पेसियोली जो कि वारिसनगर के रहने वाले थे और वो एक अकाउंटेंट थे टैली के, जिन्होंने टैली पे डबल Accounting एंट्री system की सुविधा दी, जिसे हम कोई भी एंट्री कर रहे हैं तो डेबिट साइड को अलग किया और क्रेडिट साइड को अलग किया और उस एंट्री को सिस्टमेटिक वे से देखने के लिए, लिखने के लिए, समझने के लिए रिकॉर्ड किया। अब मान लीजिए कि हमने एक सेलफोन खरीदा, एग्जाम्पल है about cellphone by cash 10,000। तो पहले जो सिंगल एंट्री Accounting system होती थी उसमें डायरेक्ट लिखा जाता था cellphone account by cellphone and to cash, debit किसको किया क्रेडिट किसको किया, ये कंफ्यूजन हो जाती थी। डबल एंट्री Accounting system में बाय और टू तो होते ही हैं बट डेबिट और क्रेडिट के दो ऑप्शंस बने होते हैं। तो आइए हम इसे आपको दिखाते हैं टैली प्राइम पे। ये हमारे टैली प्राइम की Windows ओपन है और उस एंट्री को बताने के लिए मैं आपको वाउचर में ले जाऊंगी। यहाँ से हम वाउचर पे आएंगे और जैसे कि हमारा था बाउट सेलफोन, सेलफोन हमने खरीदा, इसकी एंट्री हम जर्नल बनाएंगे, जर्नल वाउचर में। तो अगर बाय डिफॉल्ट यहाँ हमारा जर्नल वाउचर खुला हुआ है, अगर आपके system पे जर्नल वाउचर की ऑप्शंस नहीं आती है तो आप कीबोर्ड से F7 press करके जर्नल वाउचर में आ सकते हैं। तो यहाँ पे हम सेलफोन की एक एंट्री करते हैं। ये हमने सेलफोन की लेजर बना रखी है। अगर आपने लेजर ना बना रखी हो तो आप यहाँ से क्रिएट पे जा करके यहाँ से सेलफोन की लेजर बना करके जो भी डिटेल्स वगैरह डालनी है कंपनी की वो सब डाल के एक्सेप्ट करके लेजर क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने लेजर क्रिएट कर रखा है सेलफोन का। तो यहाँ जैसे हम सेल लिखेंगे, सी लिखेंगे कि सेलफोन की ये ऑप्शन आ गई, इसे हम यहाँ से एक्सेप्ट कर लेंगे, इंटर प्रेस करेंगे। सेलफोन हमारी डेबिट है, कितने की खरीदी गई, 10,000 की, एंड टू साइड। अगर बीच में कोई और एंट्री करनी हो तो हम करेंगे बाय the way, हम यहाँ टू में हम कैश डालेंगे क्योंकि हम दे क्या रहे हैं, कैश।
यहाँ हमारी लेजर आपकी क्रिएट ना हो तो शो मोड में जाइए और हमने कैश की लेजर क्रिएट कर रखी है, कैश अकाउंट की, ये हम सिलेक्ट करेंगे और खुद ब खुद यहाँ पे 10,000 रुपये क्रेडिट हो जाते हैं, क्योंकि ये हमारा डबल एंट्री Accounting system की एक फैसिलिटी है। हमने जैसे ही डेबिट में डाला 10,000, क्रेडिट बाय डिफॉल्ट खुद ब खुद ले लिया। सिंगल Accounting एंट्री system में ऐसा नहीं होता था। और then हम इंटर प्रेस करके आगे बढ़ेंगे और जो भी हमारा यहाँ पे होगा नरेशन वो हम लिख देंगे, बाउट सेलफोन इन कैश। अभी एंट्री हमें पता चल जाएगी कि ये एंट्री किस चीज की है, हमने सेलफोन खरीदा कैश में। Then हम इंटर प्रेस करके इसे एक्सेप्ट कर। तो आपने सीखा journal voucher में किसी भी डबल एंट्री Accounting system की एंट्री कैसे की जाए। इसी तरह मैं आपको आगे बताऊंगी और भी सारे Accounting एंट्री कैसे खोली जाए, पेमेंट वगैरह, रिसिप्ट वगैरह की एंट्री। ये तो हमारा सेल की एंट्री थी, परचेज की कैसे होगी, रिसिप्ट की कैसे होगी, पेमेंट की कैसे होगी, बैंकिंग की एंट्री हम कैसे करेंगे, जब हम बैंक टू बैंक ट्रांजैक्शंस करते हैं उसकी एंट्री हम कैसे करेंगे, वो भी मैं आपको बताऊंगी। इसके लिए आप हमारे वीडियो पे कंटिन्यू रहिए। और आपको मैं किस तरह से किस चीज़ पे डिस्काउंट लगते हैं, किस तरह से वैट लगते हैं, टीडीएस वगैरह लगते हैं, उन सब की एंट्री बताऊंगी। फ्रेंड्स, आपने सीखा बुक कीपिंग कैसे एक अकाउंटेंट बुक कीपर को अपने बिजनेस के डेली वर्क को सिस्टमेटिक वे से वर्क करने के लिए हायर करता है। और अगर आप को कोई नई कंपनी बनानी है, आप कंट्रोल कैसे क्रिएट करके कंपनी बना ले। आपको मैंने पहले बता रखा है कि गेटवे ऑफ टैली में जाके क्रिएट पे आप लेजर वगैरह क्रिएट कर सकते हैं, अगर आप जैसे, ताकि आप जब भी वाउचर में जाएं और कोई एंट्री प्रेस करें, चाहे वो एंट्री कॉन्ट्रा की हो या पेमेंट की हो या रिसिप्ट की हो या जर्नल की।